तो हे गाइस वेलकम टू SFF और आज की से वीडियो में हम बात करनें वर्ल्ड कुप के एच के मैचेस के बारे में तो सबसे पहले बात करते हैं सौथ अफ्रीका और स्रिलंका के मैच के बारे में तो गाईस क्या ही जबरजस्त मैच हुआ है साउथ अफ्रिकन बैट्समेन ने जो दुलाई किये सिरलंकन बॉलर्स की भईया पूछो मत तीन बैट्समेन ने सेंचुरी मार दी एडन मारकम ने 106 बना दिये विंटन डिको के 100 और रेसी भईया के 108 और इन पारियों के वजह से 428 के टूटल तक पहुंच पाया थी आज साउथ अफ्रिकन टीम और ये टूटल आज तक के वर्ल्ड कप के हिस्ट्री में सबसे बड़ा टूटल है और इसी के साथ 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 अफ्रिका वालों और दो वॉलर्स को तो 90 रन से भी ज़ादा पड़ गए हैं आज के मैच में है 429 रन का पीछा के टीम के तरफ कुसल मिंडिस असलांका और शानाका ने काफी अच्छी बैटिंग की थी अब बात करते हैं आज के पहले मैच की तो इस मैच में आमने सामने थी बंगलादेश और अफगानिस्तान की टीम और काफी डॉमिनिटिंग परफोमेंस दे दिया राजबाइंगा देश वालों ने पहले तो अफगानिस्तान को 156 पर अल आउट कर दिया उसके बाद 34 ओवर में ही 4 विकेट को कर ये मैच को भी पूरा जीत लिया वेल अब बात करते हैं हमारी इंडियन टीम की वर्ल्ड कप जरनीगी तो कल हमारा वर्ल्ड कप में पहला मैच है और सबसे बड़े दुख की बात तो यह है कि हमारे शुबामन गिल इस मैच में अविलेबल नहीं हो पाएंगे क्योंकि वो सफर करें डेंगू फीवर से एंडिया के बाकी अफकमिंग मैचेस में हो हमें खेलते हुए मिले फिर भी रिली होप की वर्ल कप की हमारी शुरुआत एक जीत के साथ हो लिकिन फिर भी ऑस्ट्रेलिया काफी डॉमिनिटिंग टीम रही है और उसे हाराने इतना भी आसान काम नहीं है खास कर कि वर्ल कप म वैसे इस वीडियो के लिए इतना ही मैं मिल तो आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए सीओ टाटा बाबाई